श्री कृष्ण जन्म की धूम हमें शहर भर में दिखाई दे रही है। रामनवमी के उपलक्ष्य में जगह जगह भागवत कथाओं का आयोजन किया जा रहा है। इसके चलते हुडकेश्वर मार्ग सुदर्शन नगर पाटिल चौक में भी विवेकानंद नवघरे महाराज द्वारा भागवत कथा की जा रही है। उन्होंने अपनी वाणी में श्री कृष्ण के जन्म पर कहा कि कृष्ण का जन्म विष्णु के रूप में हुआ था। तब उनके माता पिता ने प्रार्थना की थी कि वह एक साधारण बच्चे में बदल जाए ताकि कंस उसका पीछा छोड़ सके। प्रभु ने अपने पिता को उन्हें वृंदावन में ले जाने और एक नवजात बच्ची के साथ अदला बदली करने की सलाह दी थी। इस प्रकार से गोवर्धन पूजा पर भी प्रकाश डाला। दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा होती है। लोग इसे अन्नकूट के नाम से भी जानते हैं। इस त्योहार का भारतीय जीवन में अधिक महत्व है। इस पर्व में प्रकृति के साथ मानव का सीधा संबंध है। इस पर्व की मान्यता और लोक कथा है कि इस अवसर पर गायों की पूजा बड़ी आस्था के साथ की जाती है।